आज हम डिस्कस करेंगे JEE ADVANCE फोर्थ जून 2023 का रोटेशनल मोशन का क्वेश्चन। मैं वही बात आपको रिपीट कर रहा हूँ, कई बच्चों ने बताया है कि हमने वन ईयर की कोचिंग में बहुत सारे क्वेश्चंस करे रोटेशनल मोशन के, कई सारी बुक्स पढ़ी, कई असाइनमेंट्स, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में भी गए, लेकिन वहाँ की असाइनमेंट्स में या बुक्स में या जो भी हमने स्टडी मटेरियल पढ़ा उसमें से क्वेश्चन नहीं मिले। ये एक सबसे बड़ी बात है कि सिर्फ 17 क्वेश्चन आए थे पहले पेपर में, ओनली 17 फिजिक्स में, और उसमें से आपने एक साल में जितना भी मटेरियल पढ़ा उसमें से कुछ नहीं मिला। आइए देखते हैं ऐसा क्यों हुआ और ये कितने सिंपल होते हैं। ये रोटेशन मोशन का क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन है, a bar of mass m is equal to 1 kg and length L is equal to 0.2 meter is lying on a horizontal frictionless surface. One end of the bar is pivoted so that the bar is free to rotate in the, ये बेटा गलती से जिस बच्चे ने भेजा था ये गलत भेज दिया था, यहाँ होगा सेम प्लेन, उसने वर्टिकल प्लेन लिखवा दिया था। A small mass m is equal to 0.10 kg is moving on the same horizontal surface with 5 meter per second speed on its path which is perpendicular to the bar. It hits the bar at the distance L by 2 from the pivoted end and returns back on the same path with velocity or speed v. After this elastic collision, the bar rotates with an angular velocity omega. Which of the following is the correct? अब ये ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है। मैं आपको सारी सिचुएशन बताता हूँ क्या है। ये देखिए हॉरिजॉन्टल प्लेन में एक रॉड है जो कि यहाँ पे हिंज की हुई है यहाँ पे, ठीक है। ये फ्री है रोटेट करने में ऐसे, और ये जो एक मास है, बॉल है, मास स्मॉल एम, वो ऐसे जाके इसके यहाँ पे सेंटर ऑफ मास पे हिट करता है। सेंटर ऑफ मास जो है, क्योंकि ये सिमेट्रिकल चीज़ है तो इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा, बिल्कुल मिड पॉइंट पे होगा। अच्छा, अब हमें इसके लिए क्या हमें पूछा ये गया था कि हमें ओमेगा निकालना है इसका, ये जो रॉड है, और साथ में हमें वेलोसिटी निकालनी है कौन सी जिससे बॉल वापस आई थी। कहता बॉल यहाँ पे टकरा के फिर वापस आ गई, इलास्टिक कोलिजन बताया गया। दो चीज़ें ध्यान में रखनी है इसको सॉल्व करने के लिए, ओमेगा और वी निकालना, ओमेगा किसका रॉड का, वी किसका बॉल का, कौन सा कौन सा वी जब ये बॉल कोलिजन के बाद वापस आ जाती है, ये वो वाला वी। बहुत सिंपल है बेटा, ध्यान देना। मैं दो चीज़ें यूज़ करूंगा, सिर्फ दो, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे। पहला कंसेप्ट ये कि एंगुलर मोमेंटम ऑफ सिस्टम, सिस्टम मतलब बॉल और रॉड दोनों कंजर्व्ड, ठीक है, पहली बात हो गई। दूसरी बात हम ये यूज करने वाले हैं कि इलास्टिक कोलिजन है और उसका क्या दिया आपको, कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, तो इससे भी हम वेलोसिटी निकाल लेंगे ऑफ रेस्टिट्यूशन। अब देखिए कैसे सॉल्व होगा, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। आइए पहले वाली बात लगा देते हैं, एंगुलर मोमेंटम सिस्टम की कंजर्व रहती है, तो ये बिफोर कोलिजन मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, बहुत ईजी बात है, देखना ध्यान से इधर। ये बिफोर कोलिजन, अभी कोलिजन हुआ नहीं, और ये आफ्टर कोलिजन है। बहुत सिंपल बात, बहुत सिंपल वे से करेंगे, आपको लगेगा कि बहुत सिंपल क्वेश्चन है। बिफोर कोलिजन क्या होगा, पहले हम बात करते हैं, ये रॉड है और ये बॉल है, ठीक है, इनकी एंगुलर मोमेंटम की बात हो रही है। मैंने कहा ना पहले एंगुलर मोमेंटम की बात होगी, तो एंगुलर मोमेंटम रॉड की कैसे लिखी जाएगी, देखो इधर एम, वेलोसिटी उसकी है नहीं भाई, रेस्ट में है वो, ठीक है, और डिस्टेंस उसका तो चलो जो भी होगा बता देते हैं आपको, प्लस मास बॉल का, उसकी जो वेलोसिटी जो हमें दी गई है फाइव मीटर पर सेकेंड, और उसका डिस्टेंस कहाँ से, क्योंकि हम एंगुलर मोमेंटम जो है वो इसके अबाउट ले रहे हैं इस पॉइंट के, इसलिए वो डिस्टेंस पॉइंट वन होगा, क्योंकि रॉड की पूरी लेंथ दे रखी है हमें, ये देखिए रॉड की पूरी लेंथ दे रखी है जीरो पॉइंट टू जीरो मीटर, तो उसका हाफ हो गया ना, ये आर मतलब ये हुआ। तो मैं यहाँ पे, अच्छा ये होगा बिफोर। अब आफ्टर कोलिजन की बात करते हैं, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व हो रही है, ये टोटल थी, अब बराबर होगी किसके, आई ओमेगा, ये किसकी बात हो रही है, रॉड की, और उसके बाद बॉल। तो बॉल के लिए क्या लिखने वाला हूँ मैं, देखिए ध्यान से, यहाँ पे लिखा जाएगा माइन एम माइनस वी, क्योंकि वो वी वेलोसिटी से वापस आती है इसलिए नेगेटिव ले जाएगी, और डिस्टेंस आर, ये रॉड है ये बॉल है, ऊपर लिख दिया, ठीक है, क्लियर है। अब मैं जरा वैल्यू पुट करके आगे इसको सॉल्व करता हूँ। देखिए सबसे पहले ये जीरो हो गया, ठीक है, और मास बॉल की दी हुई है हमें पॉइंट वन, ये अपनी मर्जी से पूरा प्रोवाइडेड है सारा कुछ, ठीक है, दिया हुआ पॉइंट वन के जी, ठीक है, वेलोसिटी उसकी दे, दे रखी थी फाइव लिख दिया, और ये डिस्टेंस पॉइंट वन पहले डिस्कस हो गया था, ये इतने मीटर था। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसका होगा, रॉड का, वो क्या होगा one by three about one end क्या होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया रॉड का, एम आगे एल स्क्वायर, ठीक है, रॉड की लेंथ जो है कैपिटल एल दिया उसने, कैपिटल एल लिख लो आप, और यहाँ पे ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी रॉड की। ये मास किस, मास किसका लेने वाले हम, पता है आपको किसका होगा, बॉल का, लेकिन मैं यहाँ पे चलो लिख देते हैं पहले ही, और ये वेलोसिटी और ये डिस्टेंस कितना होगा, रॉड की लेंथ का हाफ होगा, क्योंकि एंगुलर मोमेंटम बॉल की भी इस पॉइंट के अबाउट है, तो ये डिस्टेंस परपेंडिकुलर यही माना जाएगा ना, ये स्पीड है बॉल की, तो यही माना जाएगा। अच्छा यहाँ से आगे देखें, कैलकुलेशन अब कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, ये आपकी ये चीज़ जो है ये इक्वल टू आ जाता है। अब मास रॉड का वन के जी सीधा दे रखा उसने, मैंने कर दिया। लेंथ रॉड की जो होती है वो पॉइंट टू दे रखी है उसने मीटर, लिख दी। ओमेगा नहीं पता, और ये माइनस वी और ये इधर लिख दिया हमने। अब मैं आपको बताता हूँ, कैलकुलेशन थोड़ी सी और शॉर्ट करते हैं, सिर्फ आपको बताना है। यहाँ पे एक इक्वेशन बनेगी, वो बड़ा सिंपल है, देखिए बहुत सिंपल है, four by three omega V equal to five, इसको इक्वेशन नंबर वन कर दूंगा मैं। अब इलास्टिसिटी वाला कंसेप्ट जो सेकंड वाला लगा देंगे, बड़ा सिंपल है। इलास्टिसिटी जो होता है, कोएफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी, उसके लिए होता है वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, आपको याद होगा है ना, और वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, यही होता है ना इसका मतलब। अब जरा इसकी कैलकुलेशन थोड़ी सी साइड में यहाँ कर ले, समझ आओगे आप। ये वी, ये, ये वेलोसिटी किसकी है भाई, ये रॉड की है, ठीक है, समझो ये रॉड की है। कब, कोलिजन के बाद, तो क्या बोलेंगे उसको, आर ओमेगा बोल देते हो ना आप, भैया आर ओमेगा बोल देते हैं आप। और ये वेलोसिटी माइनस बी उसने प्रोवाइडेड है, बॉल की वेलोसिटी क्या थी कोलिजन के बाद, माइनस बी दे रखी है ना उसने, वापस इधर आ रही है बॉल नीचे को, माइनस बी है। और यहाँ पे वेलोसिटी, शुरू में वेलोसिटी क्या थी, कौन चल रहा था, सिर्फ बॉल ही चल रही थी, तो ये you one उसका फाइव है, रॉड तो स्टेशनरी थी, जीरो हो गया। यहाँ से इक्वेशन मिलने वाली है हमें बड़ी अच्छी। वो ये कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन जो है इलास्टिक कोलिजन का वन होता है। देखो कितना सिंपल, are की वैल्यू हमें पहले डिस्कस कर चुके हैं, पॉइंट वन होगी, ओमेगा नहीं पता, ये प्लस बी बन गया, ये फाइव बन गया। यहाँ से भी एक इक्वेशन मिलने वाली है हमें, वो इक्वेशन जो मिलेगी वो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, देखिए वो आएगी four by three, I think. ये बहुत, देखिए ये सिंपल चीज़ है, ये तो आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये four by three minus five, ये बी जो आई थी वैल्यू जो निकाली थी हमने पहले इक्वेशन में, वो आ गई थी, लेकिन इसकी जो कैलकुलेशन है वो मैं आपको थोड़ा सा कर देता हूँ, क्योंकि उस कैलकुलेशन के बिना इसको सॉल्व करना भी मुश्किल हो जाएगा। लेट्स सी, कर ही देता हूँ मैं। ये आ गया आपका वन इज इक्वल टू, ठीक है, अ, इसको हम इस तरफ ले जाते हैं फाइव को, ये ले गए, ठीक है, ये इक्वेशन टू आ गई। आपके पास दो इक्वेशन आ गई ना, जिसमें ओमेगा और क्या दे रखा है आपको, क्या मिल रहा है, ये चीज़ नहीं है, आपको क्या मिला, आपको ओमेगा और वी है, तो ओमेगा और वी तो चाहिए क्योंकि ऑप्शन में वही दे रखे हैं। ये देखिए ऊपर ऑप्शन जो है, ऊपर ऑप्शन देखिए ये दे रखे हैं जो, ये ओमेगा और वी दे रखा है। तो मैं इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करूंगा। जब हम सॉल्व करेंगे बेटा ये बड़ा आसान काम है, इक्वेशन सॉल्व करना तो एक मेरे ख्याल से काफ़ी आपकी बेसिक क्लासेस जो फंडामेंटल होते थे आपके जो नाइन्थ टेंथ एट्थ उसमें आपने करे होंगे ये सिंपल। तो इनको सॉल्व करेंगे हम, तो मेरे पास दो वैल्यूज़ आ रही हैं, बड़ी सिंपल सी हैं ये। ओमेगा की वैल्यू आ रही है three hundred over forty three, ये मैंने सॉल्व कर रखी है, six point nine eight radian per second, ये ऑप्शन एक नज़र आ रहा है। और दूसरी वैल्यू जो वी की आ रही है, velocity of the ball after the collision, वो आ रही है four point three zero metre per second. ये दोनों वैल्यू हमारे पास आ चुकी हैं, आप देख सकते हैं ये ऑप्शन जो है ये वाला मैच हो रहा है डी। एक बार पूरा क्वेश्चन दिखा देते हैं आपको।
ये देखिए, ठीक है बेटा, अभी कोई भी आपको कमेंट्स है या आपको कुछ पूछना है तो कमेंट्स में लिख सकते हो। वैसे मैं अपना फ़ोन नंबर मेंशन कर देता हूँ यहाँ टॉप पे, ताकि आप कोई भी मुझे, मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं। Seven six nine six nine four three five two one. Thank you बेटा।